संबंध रखने से मना करने पर प्रेमिका की हत्या। शादीशुदा प्रेग्नेंट हूं, अब नहीं रखना संबंध, सुनते ही मार डाला। शादीशुदा हूं, प्रेग्नेंट हूं, अब नहीं रखना तुमसे संबंध, इतना सुनते ही गुस्से में महेश धोबी ने चाकू से वार कर विवाहिता की हत्या कर दी। डर के मारे वह घर के पास गौशाला में छिप गया। उसका शव लहूलुहान हालत में एक जुलाई की रात को छह बजे मिला था। उसी रात बारह बजे दूध निकालने गए युवक ने प्रेमी को देख हल्ला मचा दिया। पास ही गश्त पर निकली पुलिस ने उसे पकड़ लिया। दरअसल शादी के दो साल बाद अपने ही घर में 25 साल की आशा रेबारी अपने पूर्व प्रेमी से अंतिम बार मिलने के लिए राजी हुई थी, जिसकी उसने जान ले ली। पच्चीस साल की गर्भवती आशा रेबारी की निर्मम हत्या का मामला पाली पुलिस ने 12 घंटे के भीतर खोलते हुए उसके प्रेमी को देर रात पकड़ लिया। पुलिस ने झुंझुनू के उदयपुर वाटी निवासी सत्ताईस साल के महेश पुत्र हनुमान प्रसाद धोबी को पकड़ लिया। बता दें कि एक जुलाई की देर रात शाम को 25 साल की आशा पत्नी भाखरा राम रेबारी का शव पाली के सदर थाने के पास उसके पीहर में कच्चे कमरे में लथपथ हालत में मिला था। उसकी सब्जी काटने का चाकू से कई बार कर हत्या कर दी गई थी। मामले की जांच में सीओ सिटी अनिल सारण, कोतवाल रविंद्र सिंह खींची के नेतृत्व में टीम जुटी रही। ऐसे पकड़ में आया आरोपी। आशा के पिता पिताराम रेबारी ने शनिवार देर रात 12 बजे गौशाला में कॉल कर घर में भूखे बच्चों को पिलाने के लिए दूध मांगा। गौशाला में काम करने वाला युवक गाय का दूध निकालने गया तो वहां एक युवक को देख डर गया। उसने पिताराम सहित अन्य को गौशाला बुलाया और सदर थाने में गौशाला में शोर होने की सूचना दी। रात्रि में गश्त कर रहे हेड कांस्टेबल मान सिंह में जाब्ता मौके पर पहुंचे। युवक को ललकारते हुए बाहर बुलाया। जैसे युवक का चेहरा पिताराम की छोटी बेटी ने देखा तो चिल्ला उठी कि यही आशा दीदी से मिलने आया था। इस पर पुलिस उसे थाने ले आई, जिससे पूछताछ जारी है। चार साल पहले हुई थी दोस्ती, संबंध आगे नहीं रखना बना मौत की वजह। आरोपी महेश धोबी करीब चार साल पहले मानपुरा बाकरी में एक भवन में टाइल्स का काम करता था। यहाँ आशा साफ सफाई का काम करती थी, जिसे महेश धोबी ने अपनी दोस्ती के जाल में फंसा दिया। करीब दो साल पहले आशा की शादी तोगावास निवासी भाकराराम रेबारी से हो गई। तब उसने महेश से संबंध तोड़ने का फैसला कर लिया। फोन कर वह उसे बार बार मिलने का दबाव डालने लगा। गर्भवती होने पर करीब दो माह पहले आशा पाली में अपने पीहर आई। ये बात पता चलने पर महेश कॉल कर उसे आखिरी बार मिलने का दबाव डालने लगा। इस पर दोनों एक जुलाई की शाम को सदर थाने के पास गौशाला के निकट स्थित अपने घर में मिले। घटना के समय आशा घर पर अकेली थी। इस दौरान महेश ने उसे अपने प्यार का हवाला देते हुए संबंध आगे भी जारी रखने की बात कही। आशा ने जब साफ इनकार कर दिया कि उसकी शादी हो चुकी है और वह छह माह के गर्भ हैं और आगे से उसे न तो फोन पर बात करेगी और न मिलेगी, ये उसका आखिरी फैसला है। ये सुनते ही महेश गुस्से से लाल हो गया और अपने साथ लाए चाकू से उसे गले, पेट और सीने में ताबड़तोड़ हमला कर दिया, जिससे गर्भवती आशा रेबारी की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। गौशाला की दीवार तोड़ अंदर घुसा। घटना के बाद आरोपी घटनास्थल के निकट ही स्थित गौशाला के पीछे दीवार के पास पहुंचा। वहां पत्थर रखे और उन पर चढ़कर गौशाला में कूद गया। पुलिस ने पुलिस से बचने के लिए वह गाय के चारे में छिपा रहा। शनिवार देर रात जब गौशाला में काम करने वाला युवक गाय का दूध निकालने पहुंचा तो उसे चोर समझकर सदर थाना पुलिस को कॉल कर पकड़वाया। दो महीने पहले ही आई थी पीहर। मृतका के परिजनों ने बताया कि वह पाँच छह माह के गर्भ से थी। करीब दो महीने पहले ही अपने ससुराल तोगावास से पीहर आई थी। मृतका का पति भाखराराम देवासी मुंबई में किराने की दुकान पर काम करता है। घटना के समय मृतका घर पे अकेली थी। उसके भाई बहन पास के गौशाला में गए हुए थे और मां किसी काम से पाली शहर में आई हुई थी। मृतका के पिता पिताराम रेबारी सदर थाने के निकट कैबिन पर बैठे थे। शाम करीब सात बजे वे घर आए, तब घटना का खुलासा हुआ।